पुरी में 450 ग्राम गांजा के साथ महिला तसकर गिरफतार पुरी थाना पुलिस ने मुगबरी के सूचना पर से दबश दे कर एक महिला तसकर को गिरफतार किया है पुलिस ने उसके कबजे से 450 ग्राम मादक पदार तक गांजा बरामत किया है पुलिस ने बताया है कि महिला वैद रूप से गांजा बेचने का धंदा कर रही थी इस मामले में पुलिस ने महिला के खिलाफ NDPS Act के तहट केस दर्च कर जाग चुरू कर दी है पुलिस को महिला के पास से तलाशी में मिला बादक पदार्द जानकारी के अनुसार पुरी थाना प्रभारी बलविंदर धिलन को मुगबरी से सूचना प्राप्त हुई कि थाना शेतर के एक खिंडी पुल के पास एक महिला और उसका पती अवैद गांजा बेचने का काम कर रहे हैं जिस पर से थाना प्रभारी ने तदकाल पुलिस टीम के साथ मौके पर पहुच कर पुलिस टीम ने जब महिला की तलाशी ली तो उसके पास से प्लास्टिक एक थैली में चार सुपचास ग्राम मादक पदार्द गांचा बरामुत हुआ ठाना प्रभारी बल्विंदर सिंग धिल्ला ने बताया कि पॉलिस ने इस मामले में महिला फूल कमवर पतनी शेशुपाल वैस के खिलाफ 8.20 लड़ीपेस एक्ट के तहट केस दर्च कर जांच शुरू कर दी है समवाद दाता धरमेंदर शर्मा की रिपोर्ट जी मुखुवित की सुचना से वरिष रदिकारियों को अबट कराकर वरिष रदिकारियों के दिर्देशन में मेरे दौरा मेंबल के मोके पर पहुंचा गया जहां मुख्विर द्वारा बताई गी गया कि एक महला गांजे का बिकरे करती पाई गई जिसके पास कॉले थिन में गांजा था जैसे चेक किया गया और मौके पर पूरी कारवाई की गई चुकि महला का अपराद आठ बटे भीग धारा के तहत दंड़निये पाया जाने से औ उससे जब्द गांजे को बिदी बद जब्द कर थाने पर लाया गया